हेलो फ्रेंड, मैं हूं शिवानी मिश्रा। स्वागत है आप सभी का Design pur में। आज मैं आपके साथ एक बैक blouse design शेयर करने जा रही हूँ। इसकी लंबाई मैंने साढ़े तेरह इंच रखी, चौड़ाई दस इंच है, शोल्डर की चौड़ाई साढ़े पाँच इंच है, आर्म होल की भी साढ़े पाँच इंच रखी है। शोल्डर गले की चौड़ाई जो रख रही हूँ मैं टू पॉइंट फाइव इंच ढाई इंच रख रही हूँ। अपने अकॉर्डिंग ढाई तीन पे ले सकते हैं, जितना आपको डीप इंच चाहिए। नीचे की साइड से तीन इंच पे मार्क करेंगे। दोनों मार्किंग को बराबर करते हैं, यहाँ से स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर देंगे। गले की लेंथ लेंगे तो गले की लंबाई मैं दस इंच रख रही हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग लेंथ रख सकते हैं इसकी। यहाँ से डिज़ाइन का मार्क कर लेंगे। तो जिस तरीके से डिज़ाइन का मार्क किए इसी तरीके से आपको कटिंग भी करनी है। तो मार्किंग के ऊपर से सेम गले को कट कर दीजिएगा बराबर में ही। तो मैंने देखिए गले की पूरी कटिंग इस कर दी। इसके साथ में ब्लाउज का मेन फैब्रिक लेंगे और इसकी भी कटिंग इसी तरीके से करेंगे जैसे मैंने अभी अस्तर का किया है। तो बिल्कुल बराबर रखते हो, इसकी भी कटिंग सेम ऐसे कर दीजिएगा। तो ब्लाउज के साथ मैंने अस्तर को बराबर रख दिया है और सेम गले को कट कर दिया। अब इस दोनों को इक्वली बराबर फैला देंगे और गले की स्टिचिंग करेंगे। तो अस्तर और फैब्रिक को एक दूसरे के साथ में बराबर में सिलाई लगाते हुए स्टिच कर लीजिएगा। तो गले की मैंने पूरी स्टिचिंग इस पर कर दिया। सिलाई लगा के इसके गले पे छोटे छोटे कट लगा देंगे। कट लगाने से ये प्रॉफिट रहता है, जब इसको पलट कर सीधा करेंगे तो डिज़ाइन बिल्कुल बराबर में ही आएगी। तो ये पलट कर सीधा कर लीजिएगा। तो मैंने सीधा कर लिया है। इसके ऊपर से एक सिलाई लगाते हुए इसकी पूरी फिनिशिंग दे देंगे, इससे गला उभर कर दिखने लगेगा। तो ये आपको समझ में आया होगा। ब्लाउज की ऑलराउंड स्टिचिंग करेंगे। अस्तर कपड़े को बिल्कुल बराबर फैलाइएगा और साइड साइड से सिलाई लगाते हुए अस्तर और ब्लाउज का फैब्रिक दोनों को साथ में अटैच कर देंगे। तो मैंने देखिए ऑलराउंड स्टिचिंग कम्प्लीटली ब्लाउज की कर दिया है। इसके नीचे की साइड से आपको टक्स लगाना है। तो पूरा सिलाई लगाने के बाद फिर नीचे की साइड से आपको बराबर में इसमें मार बराबर मेजरमेंट लेते हुए फिर टक्स को स्टिच करना है। तो एक साइड से देखिए मैंने टक्स की स्टिचिंग कर लिया। इस तरीके से माप लेते हुए दूसरे साइड से भी टक्स को स्टिच कर लेंगे। अब टक्स की स्टिचिंग करने के बाद नीचे का बॉर्डर बनाएंगे। उसके लिए मैंने अस्तर का ये फैब्रिक कट किया, इसको नीचे की साइड बिल्कुल बराबर रखना है। फिर सिलाई लगाते हुए ब्लाउज के साथ में इसको स्टिच कर लेना है।
तो ये जो पट्टी मैंने अभी ज्वाइंट किया है इसको फैला के इसके ऊपर से सिलाई लगाते हुए इसकी पूरी फिनिशिंग दे देंगे। अब क्या करना है, आपको पट्टी को डबल फोल्ड करना है और ब्लाउज के साथ में ज्वाइंट कर देना है ऊपर की साइड फोल्ड करते हुए। फिर सिलाई लगा के नीचे का बॉर्डर बना लेंगे कम्प्लीटली। तो कोई क्लियर आप वीडियो में देख लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा मैं नीचे का बॉर्डर ब्लाउज पे कैसे बना रही हूँ। इसी तरीके से बना लीजिएगा इसका। तो नीचे का पूरा कम्प्लीटली ब्लाउज का बॉर्डर बन चुका है। अब गले की इसके डिज़ाइन करके दिखाएंगे। तो ब्लाउज को साइड रखते हैं और मैंने एक पट्टी ली है, इसको मैंने स्ट्रेचेबल में कट किया है। क्रॉसिंग में कट करेंगे तो स्ट्रेचेबल में पट्टी आएगी। इसको एक साइड से थोड़ा सा फोल्ड करते सिलाई लगा के एंड तक ऐसे स्टिच कर देंगे। अब जो मैंने ये पट्टी बनाई है इससे मैं पाइपिंग करूंगी। तो पाइपिंग करने के लिए ब्लाउज ले लिया है। ब्लाउज गले पहले पट्टी को बिल्कुल बराबर रखते हुए अटैच कर देंगे। तो एक्स्ट्रा पट्टी कट करके निकाल दीजिएगा और राउंड में बिल्कुल इसको पतली सी पाइपिंग बनाएंगे फोल्ड करते हुए। तो पतली सी पाइपिंग फोल्ड करते हुए राउंड में बिल्कुल अच्छे से बना के सिलाई लगा के स्टिच कर लेंगे। तो कम्प्लीटली मैंने ब्लाउज के ऊपर आपको पाइपिंग भी लगा के दिखा दिया है। अब इसको साइड रखेंगे और मैंने देखिए कुछ फैब्रिक स्क्वायर में कट किया, इनकी लंबाई चौड़ाई जो रखी है वो तीन इंच के बराबर में है। इनको फोर पार्ट क्रॉसिंग में फोल्ड करना है और नीचे की साइड से इसकी सिलाई लगाते हुए डिज़ाइन को स्टिच कर देना है। इसी तरीके से आपको इसके पूरे डिज़ाइन को स्टिच करते हुए बनाना है, इससे मैं क्लियर आपको वीडियो में दिखा रही हूँ। तो मैंने देखिए पूरे डिज़ाइनों को स्टिच कर दिया है। थ्रेड को कट करते हुए उनको अलग अलग कर देंगे और इसको साइड रखते हुए ब्लाउज लेंगे और ब्लाउज गले पे डिज़ाइन को अटैच करेंगे। डिज़ाइन भी मैंने ले लिया है, देख लीजिए मैं डिज़ाइन को कैसे गले पे अटैच कर रही हूँ। इसी तरीके से पूरे गले पे आपको डिज़ाइन को स्टिच करना है। तो बीच में गैपिंग बिल्कुल भी नहीं रखनी है, एक दूसरे के बराबर में ही डिज़ाइन को रखेंगे। तो एंड तक मैंने सेम डिज़ाइन को लगाते हुए गले पे अटैच कर दिया। अब इसकी डेकोरेशन करने के लिए लेस लिए है, लेस को भी जहाँ से डिज़ाइन को स्टिच किया सेम उसी जगह से लेस को भी रखते हुए स्टिच कर देंगे पूरे गले पे। तो ये देखिए मैंने लेस को भी स्टिच कर दिया है। अब ब्लाउज को साइड रखेंगे और आगे का डिज़ाइन बनाने के लिए मैंने एक पट्टी कट की, इसकी चौड़ाई जो रखी है वन पॉइंट सेवन इंच है। इसको दोनों साइड से थोड़ा थोड़ा आपको बराबर में फोल्ड करना है, फिर बीच में इसको फोल्ड कर देना है बीच से। तो समझ में आया होगा आपको वीडियो में कैसे मैंने फोल्ड किया। फिर सिलाई लगाते हुए जिस साइड से फोल्डिंग की उस साइड से सिलाई लगाते हुए एंड तक ऐसे स्टिच कर देंगे।
तो ये पट्टी एक साइड से सिलाई लगा के मैंने अभी स्टिच कर लिया है, इसको पहले साइड रखेंगे। और मैंने ये न्यूज़पेपर लिया, इसको डबल फोल्ड करके रखे हैं। इसके ऊपर ब्लाउज को भी बिल्कुल बराबर में ऐसे डबल फोल्ड करते हुए रख दीजिएगा। और इसके गले के बराबर में आधा एरिया तक इस पर मार्जिन लेंगे न्यूज़पेपर पे। फिर इसी बराबर में एक इंच एक्स्ट्रा रखेंगे मार्जिन का, जो स्टिचिंग में जाएगा। अब इसकी कटिंग कर लीजिएगा, जो एक्स्ट्रा वाली लाइन है वहीं पे कट कीजिएगा वही वाली लाइन। अब क्या करेंगे, न्यूज़पेपर के ऊपर डिज़ाइन करेंगे। जो मैंने अभी पट्टी बनाई थी उसी से आपको इस पर डिज़ाइन करनी है। तो क्लियर समझ में आ जाएगा आपको, वीडियो में देखते रहिए कैसे मैं डिज़ाइन कर रही हूँ पट्टियों से। इसी तरीके से कर दीजिएगा, बीच में थोड़ी थोड़ी गैपिंग रखते हुए फिर पट्टियों को अटैच करेंगे इसके ऊपर। ये मैंने एक साइड से अटैच कर दिया, दूसरे साइड से भी सेम बराबर में इक्वल ही होना चाहिए दोनों साइड का, ऊपर नीचे नहीं आना चाहिए। तो आप इंची से टेप से मार्क भी मार्जिन भी ले सकते हैं, जिससे आपका डिज़ाइन इधर उधर ना हो बिल्कुल भी। ये देखिए मैंने दोनों साइड से इसको अच्छे से अटैच करते हुए बना दिया स्टिच करके डिज़ाइनों को। अब मैंने ये डोरी लिया है, डोरी को बिल्कुल बीच से लेंगे, बीच वाला पार्ट इसका फोल्ड कर दीजिएगा मिड पॉइंट से। अब यहाँ से जितना एरिया है बीच का, यहाँ से चेन बनाएंगे। तो डोरी से मैं चेन कैसे बना रही हूँ, इस तरीके से पूरा चेन बना लीजिएगा। ये बन चुका है, यहाँ से लॉक कर देंगे और थ्रेड को कट कर देंगे। अब डोरी के दोनों कॉर्नर से फ्लावर बनाएंगे। उसके लिए मैंने दो फैब्रिक स्क्वायर में कट किए, इनको क्रॉसिंग में पहले एक बार फोल्ड करके फिर डोरी के साथ में अटैच करेंगे, नीचे का कॉर्नर को फोल्ड कर देंगे। इस तरीके से आपको फ्लावर ये बनाना है। फ्लावर को पलट कर सीधा कर लेंगे। एक फ्लावर मैंने ये बना के दिखाया, दूसरी डोरी के कॉर्नर पे सेम बना लीजिएगा। तो दोनों मेरे बन चुकी हैं। अब इसके बीच की चेन में मैं मोतियों से इसको डेकोरेट कर रही हूँ, ऐसे कर दीजिएगा। जितनी भी चेन है सबको डेकोरेट कर लेंगे। ऐसे मैंने पूरा डेकोरेशन करने के बाद फिर यहाँ से रिबन मॉडल में डोरी जो बची है उसको बना लेंगे, बीच से एक सौ बटन लगा देंगे। तो मेरी ये डिज़ाइन बिल्कुल बनकर तैयार है। अब इसको ब्लाउज के साथ में अटैच करना है तो पहले ब्लाउज लेंगे, ब्लाउज की डेकोरेशन करेंगे। जितनी भी डिज़ाइन है सभी के ऊपर से एक एक मोती लगा देंगे। उनके कॉर्नर पे आपको मोतियों को लगानी है। तो समझ में आ रहा होगा आपको, इस तरीके से पूरे ब्लाउज की डेकोरेशन कर लीजिएगा। तो जिस तरीके से लगा के दिखा वैसे पूरा मैंने कम्प्लीटली गले को डेकोरेट करने के बाद अब मैंने ये डिज़ाइन और ब्लाउज़ को इक्वली बराबर रख दिया है। तो देखिए मैंने पूरे ब्लाउज़ की डेकोरेशन कर दी है। अब कैसे मैं डिज़ाइन को अटैच कर रही हूँ ब्लाउज़ के साथ में, इसी तरीके से कर दीजिएगा। तो कम्प्लीटली ब्लाउज़ को भी अटैच कर दिया डिज़ाइन के साथ में। अब जो न्यूज़पेपर यूज़ किए थे डिज़ाइन बनाने के लिए, इसको पूरा रिमूव कर दीजिएगा। तो न्यूज़पेपर मैंने पूरा रिमूव कर दिया। मेरी blouse design बिल्कुल कंप्लीट है, बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रही है। बहुत ही सिंपल सी डिज़ाइन थी। अगर डिज़ाइन आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, मुझे कमेंट करके बताएं आप कैसी डिज़ाइन देखना पसंद करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। मैं लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए मिलते हैं नए वीडियो में नए डिज़ाइन के साथ। Thanks for watching, bye bye.